विलियम शेक्सपियर सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध नाटककार कवि हैं, जो कि एलिजाबेथन जैकोबियन कालखंड के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर हैं। विलियम शेक्सपियर प्रमुख रूप से एलिजाबेथन नाटककार हैं, यद्यपि उनकी कुछ कृतियाँ जेम्स प्रथम के समय की भी हैं। शेक्सपियर के पृष्ठभूमि में एक महान नाटककारों की समृद्ध परंपरा है, जिसे UniversityWits कहते हैं। विट्स का अर्थ स्कॉलर या पंडित या विद्वान होता है। आज हम UniversityWits का अध्ययन करेंगे। UniversityWits sixteenth century English playwrights and pamphleteers who were educated at who were educated at at universities Oxford or Cambridge and who become popular secular writers. तो UniversityWits जो थे वे सोलहवीं शताब्दी के इंग्लिश नाटककार थे, इंग्लिश प्लेराइट्स थे और ये पैम्फलेटियर्स भी थे, यानी पैम्फलेट भी छापते थे। तो अपनी बातें एक पैम्फलेट के रूप में भी रखते थे। पैम्फलेट एक छोटी सी रचना होती है और प्रकाशन इसका आसान होता है नाटक या किसी बड़े सृजन की तुलना में। तो सोलहवीं शताब्दी के ये प्लेराइट्स थे, पैम्फलेटियर्स थे, जो कि यूनिवर्सिटीज़ में ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटीज़ में पढ़े थे, यानी ऑक्सफोर्ड या कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटीज़ में पढ़े थे, ऑक्सफोर्ड या कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़े थे। यानी इस समूह में सात आते हैं, सात साहित्यकार आते हैं, तीन कैम्ब्रिज के पढ़े हुए हैं, तीन ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हैं और किड जो हैं, थॉमस किड, उनको भी इसमें रखा जाता है, जो ना ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हैं ना कैम्ब्रिज के पढ़े हुए हैं। तो इनकी सबसे बड़ी बात थी ए सेकुलर नाटककार थे, सेकुलर राइटर थे। तो UniversityWits के जो नाटककार हैं, प्ले राइट्स हैं, ये सेकुलर थे और इन्होंने शेक्सपियर के लिए रास्ता तैयार किया था। शेक्सपियर के लिए पहले से ही रास्ता बनाया था। Cambridge M G N Marlowe, Robert Greene, Thomas Nashe. तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से पढ़े जो UniversityWits थे वे क्रिस्टोफर मार्लो थे, रॉबर्ट ग्रीन थे और टॉमस नैश थे। Marlowe, Robert Greene, Thomas Nashe, Cambridge. Oxford L L P Thomas Lodge, George Peele, John Lyly. तो ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए थॉमस लॉज थे, जॉन लिली थे और जॉर्ज पीले थे। ThomasKyd no university. ThomasKyd किसी भी यूनिवर्सिटी के, यानी ना तो कैम्ब्रिज के और ना ऑक्सफोर्ड के पढ़े थे। विट मीन्स स्कॉलर, विट का अर्थ यहाँ पर स्कॉलर है। UniversityWits pre Shakespearean, UniversityWits Shakespeare से पहले के हैं। यद्यपि क्रिस्टोफर मार्लो और विलियम शेक्सपियर दोनों एक ही साल पैदा हुए थे। दुर्भाग्यवश मार्लो की, मार्लो का निधन बहुत ही पहले हो गया था, लेकिन मार्लो ने अपना लिखना शेक्सपियर से पहले चालू किया था। तो ये UniversityWits प्री शेक्सपियरियन थे। यद्यपि इनमें बहुत से, बहुत से क्या लगभग सभी शेक्सपियर के समकालीन भी थे। फ्रायर बेकन, अच्छा क्रिस्टोफर मार्लो जो थे, क्रिस्टोफर मार्लो जो थे पंद्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ तिरानवे एक कैम्ब्रिज के पढ़े हुए थे। UniversityWits प्री शेक्सपियरियन थे। क्रिस्टोफर मार्लो पंद्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ तिरानवे कैम्ब्रिज के पढ़े थे। फ्रायर बेकन एक ग्रीन का है। AsYouLikeIt 1599, published in the first folio 1623। तो AsYouLikeIt Shakespeare की प्रसिद्ध कॉमेडी है, 1599 की है और शेक्सपियर के फर्स्ट फोलियो में 1623 में प्रकाशित हुई थी। Published in the first folio 1623। Inspired by Thomas Lodge's Rosalinde 1590 और AsYouLikeIt Thomas Lodge के रोजालिंडे से प्रेरित है और रोजालिंडे जो टॉमस लॉज का है 1590 में प्रकाशित हुआ था, यानी इसके 9 साल बाद शेक्सपियर ने AsYouLikeIt लिखा था।
एडवर्ड फ़र्स्ट ये जॉर्ज पीले की कृति है। एडवर्ड फ़र्स्ट जॉर्ज पीले की कृति है। तो UniversityWits के बारे में सामान्य सा परिचय था। इसे आप ध्यान से पढ़ें और इसके नोट्स भी लें। Thank you, धन्यवाद।